नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pramila boutique पर। आज हम करेंगे इनर वाली पैंट प्लाजो की कटिंग बड़े ही आसान तरीके से मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है हमारा पैंट प्लाजो का कपड़ा और ये है इनर। वीडियो को बड़े ध्यान से देखना, इसमें मैं आपको बताऊंगी कि हमारा हमारी पैंट क्यों उठती है और क्यों पीछे की तरफ घूमती है। तो वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से देखना। ये है पैंट का कपड़ा, इनर को इतने हम नीचे रख देते हैं। ये हमने कपड़े को खोल के डबल फोल्ड कर लिया है, दोनों कानियों को आपस में मिला लिया है। कानी की तरफ से डबल फोल्ड करते हुए कपड़े को हम इस तरह से रख लेंगे। कानी हमारी तरफ है और बंद हिस्सा हमारा बाहर की तरफ है। कपड़े की सारी सलबटें निकाल निकाल के हम अच्छे से कपड़े को रख लेंगे। दोनों तरफ से कपड़े को अच्छी तरह से मिला लेंगे, कपड़े में कोई झोल नहीं आने देनी है। ये इस तरह से हमने कपड़े को रख लिया है। सबसे पहले हम पैंट प्लाजो का फ्रंट हिस्सा निकालेंगे। पैंट प्लाजो की हमारी लेंथ है अड़तीस इंच। इसमें निकालना है हमें बेल्ट वाला पैंट प्लाजो। ढाई इंच हम नीचे फोल्ड करने का छोड़ देते हैं। ढाई इंच नीचे कपड़ा छोड़ के हम एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले नापेंगे हम लेंथ। अड़तीस इंच हमारी लेंथ है, डेढ़ इंच की हम बेल्ट लगाएंगे तो इसमें से डेढ़ इंच हम माइनस कर देंगे। साढ़े छत्तीस इंच पर हम निशान लगाएंगे। इस तरह से हम निशान लगा लेंगे, ऊपर भी और नीचे भी। नीचे हमने ये फोल्ड करने का छोड़ के यहाँ हमने लाइनिंग लगाई है और ऊपर जितनी हमें लेंथ तैयार रखनी है उसमें से डेढ़ इंच हमने माइनस कर लिया है और ये लाइनिंग लगा ली है। अब निकालेंगे हम हिप। जितनी हमारी हिप है, मतलब जितनी हमारी कमीज की हिप है, कमीज की हिप है मान लिए बाईस इंच, उसमें चार इंच हम प्लस करेंगे, हो गया हमारा छब्बीस इंच। छब्बीस इंच का हाफ हम लेंगे।
तेरह इंच पर हम निशान लगाएंगे। इसमें एक्स्ट्रा लूजिंग के लिए हम कोई एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लेंगे, तो हमने प्रॉपर तेरह इंच पर ही ये निशान लगाना है, क्योंकि लूजिंग के लिए हमने पहले ही इसमें चार इंच प्लस कर लिया है। इस तरह से हमने ये तेरह इंच पर निशान लगा लिया है। अब लगाएंगे हम आसन का निशान। डेढ़ इंच हमने ऊपर छोड़ दिया है और यहाँ से हम बारह इंच पर निशान लगाएंगे। इस तरह से हम ये निशान लगा लेंगे। अब जितनी हमें गोलाई रखनी है, गोलाई रखेंगे हम तीन इंच, क्योंकि ये हैवी हिप के लिए है। तीन इंच हम इसमें गोलाई ऐड करेंगे। तेरह इंच के अंदर हम तीन इंच प्लस करेंगे, हो गया हमारा सोलह इंच। तो सोलह इंच पर हम यहाँ निशान लगाएंगे। इस तरह से हम ये निशान लगा लेंगे। अब करेंगे हम आसन की गोलाई। आसन की गोलाई के लिए लगाएंगे हम डेढ़ इंच पर निशान, इस तरीके से। इस तरह से हम गोलाई कर लेंगे। अब ये हमने यहाँ लिया है सोलह इंच, तो नीचे भी हम सोलह इंच पर ही निशान लगा लेंगे। यहाँ पे हमने सोलह इंच का निशान लगा लिया है। अब हम यहाँ से लेंगे इसका सेंटर पॉइंट। सोलह इंच का सेंटर हो गया हमारा आठ इंच। इसी तरह से हम नीचे की तरफ आठ इंच पर सेंटर पॉइंट लगा लेंगे। इस तरह से हमने ये निशान लगा लिया है। अब जितनी हमें मोरी तैयार रखनी है उसी हिसाब से हम दोनों तरफ निशान लगा लेंगे। जैसे हमें मोरी रखनी है सात इंच की तैयार, तो हम दोनों तरफ साढ़े तीन इंच पर ये हमने लगाया बाहर की तरफ आसन की तरफ निशान, और ये लगाया हमने अंदर की तरफ साढ़े तीन इंच का निशान। इस तरह से हमारी मोरी होगी सात इंच तैयार। अब ये जो हमारे निशान हैं दोनों, इनको एक को हम आसन की तरफ मिलाएंगे और एक को हम अंदर थाई की तरफ मिलाएंगे। अगर हमारे पास स्केल है तो हम स्केल से लगाएंगे, नहीं तो हम ऐसे हल्के गोलाई देते हुए इस तरह से हम इसको मिलाएंगे।
पहले हम ऐसे डॉट लगा लेंगे। डॉट लगाने के बाद जब हम देखते हैं कि हमारी शेप सही है तो हम इस लाइनिंग को ऐसे डार्क कर लेंगे। इस तरह से हमें ये निशान लगा लेना है। अब जहां हमने ये निशान लगाए हैं बिल्कुल उन निशानों से ही हम इसकी कटिंग करेंगे। इस तरह से हम फ्रंट हिस्से की कटिंग कर लेंगे। ये कर ली है हमने पैंट प्लाजो के फ्रंट हिस्से की कटिंग। अब इसको हम उठा लेंगे। अब करेंगे हम बैक हिस्से की कटिंग। इस कपड़े को हम अलग निकाल लेते हैं। अब जैसे हमने फ्रंट हिस्से के लिए कपड़े को बिछाया था, कानी को अपनी तरफ रखना है और जो ये बंद हिस्सा है हमारा उसको हमें बाहर की तरफ रखना है। इस तरह से हमें कपड़े को रख लेना है। अब हमें इसमें क्या करना है, फ्रंट हिस्से को इसके ऊपर हम रख लेंगे। सेम हमने जितना फ्रंट हिस्से में नीचे की तरफ ये मोरी जो फोल्ड करने की ली है पट्टी, उतनी ही ढाई इंच की हम बैक वाले हिस्से की लेंगे।
इसी तरह से कपड़े को थोड़ा सा ढीला छोड़ते हुए पैंट प्लाजो के इस फ्रंट हिस्से को हम बैक हिस्से के ऊपर रख लेंगे। अब हमारा ये इस तरफ हमारा सेम बिछा हुआ है या नहीं, ये देखने के लिए जो हमारी फ्रंट हिस्से से जो कपड़ा निकला था उसको हम इसके ऊपर रख के देखेंगे। इस तरह से कपड़े को हम रख के देख लेंगे। जितना हमने फ्रंट हिस्से में लिया था उतना ही हमें ये बैक हिस्से में लिया है। अब हमने जब ये रख लिया है तो इसको हम इस तरह से हटा देंगे। अब ये यहाँ तक तो हो गया हमारा पूरा। अब हम इसमें क्या करेंगे, फ्रंट वाले हिस्से में तो डलेगी हमारी बेल्ट, इसमें हमने जो डेढ़ इंच डेढ़ इंच माइनस किया था उसको ऐड कर लेंगे। इस तरह से यहाँ तक हो जाएगी हमारी लेंथ पूरी। अब इसमें क्या करना है, हमें दो इंच हमें लास्टिक के लिए एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ तक जितना आप चौड़ा लास्टिक डालोगे उसी हिसाब से आपको फोल्ड करने की पट्टी मतलब एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है। यहाँ तक हमने ले लिया है। अब हमें क्या करना है, जब हम बैठते हैं तो हमारा प्लाजो पीछे की तरफ से उठ जाता है। उसके लिए हमें क्या करना है, हमें पीछे से दो इंच का और इस तरह से एक निशान लगाना है। इसको हम इस तरह से पूरा मिला लेंगे। इस तरह से हमें ये जो निशान लिया है इसको इस तरह से टेढ़ा लेना है। आगे से तो हमें उतना ही लेना है जितनी हमें फोल्ड करने की पट्टी एक्स्ट्रा ली है, वहां पर रखना है स्केल को। और यहाँ तक जो ये हमारा दो इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है वहां तक निशान लगाना है। अब इसमें क्या करना है, जो हमने ये हिप का निशान लगाया है इसमें दो इंच को हमने और प्लस करना है बैक वाले हिस्से में, इस तरह से नीचे से लेके ऊपर तक। ये है हमारा तेरह इंच। अब यहाँ से हम निशान लगाएंगे पंद्रह इंच पर। दो इंच हमें इस हिस्से में आसन की तरफ पूरा दो इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है। इस तरह से हम निशान लगाएंगे।
इस तरह से पहले हम ये डॉट लगा लेंगे। अब इस लाइन को हम करेंगे डार्क। इस तरह से हमने ये निशान लगा लिया है। पूरा दो इंच का ही हमें गैप रखना है इसके अंदर, दो इंच ही हमें एक्स्ट्रा लेंगे, कहीं भी हमें कम ज़्यादा नहीं होने देना है। थोड़ी सी भी अगर हमारी कम ज़्यादा हुई तो इससे हमारी सिलाई में गड़बड़ आ जाएगी। तो ये हमने निशान लगा लिए हैं बैक हिस्से के। इसमें हमें क्या करना है, जब हम बैक हिस्सा काटेंगे फ्रंट हिस्से को उसके ऊपर रखेंगे, दो इंच कपड़ा हम साइडों में एक्स्ट्रा लेंगे। बेल्ट का जो हमने माइनस किया था वो हम बैक वाले हिस्से में प्लस कर देंगे। दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम इलास्टिक के लिए और दो इंच लेंगे कि हमारा प्लाजो पीछे की तरफ ना उठे वहां का। अब जो हमने ये निशान लगाए हैं बिल्कुल उन निशानों से हम बैक वाले हिस्से की कटिंग करेंगे। पहले हम ये साइड से जो हमारा कपड़ा है उसको हम निकाल लेते हैं। बिल्कुल इस लाइन से हमें इसकी कटिंग करनी है। इस तरह से ये हमारी कटिंग हो जाएगी बैक और फ्रंट दोनों हिस्सों की। अब इसमें हमें क्या करना है, जिस तरह से हमने ये रखा हुआ है इसको इसी तरह से धीरे से हमें इसको उठा के फ्रंट हिस्से को और ऐसे पीछे की तरफ मिला लेना है। पीछे की तरफ मिलाते हुए नीचे से हमें मोरी को मिला लेना है।
इस तरह से हम, हमें इसको मिला लेना है। और ये जो हमारा आसन है ऊपर की तरफ जो ये बढ़ गया, ये हमारा डेढ़ इंच का हमने आगे से जो मार्जिन रखा था इतना ही हमारा ये पीछे से है। अब ये हमारा जो है एक्स्ट्रा यहाँ पे इसको हमें निकाल देना है। अगर हम ये गलती करेंगे, इसको ऐसे यहाँ नहीं मिलाएंगे, तो जब हम प्लाजो की सिलाई करेंगे तो हमारी ये सेटिंग नहीं आएगी, हमारी बैक वाली टांग बड़ी हो जाएगी और फ्रंट वाली छोटी। जब हम ये लंबी सिलाई लगे, लगाएंगे तो ये हमारी सेटिंग बिल्कुल भी नहीं बैठेगी। तो सबसे हमें इसमें क्या ध्यान रखना है कि जब हम पूरी पैंट प्लाजो की कटिंग कर लें तो उसको आगे से उठा के पीछे की तरफ हम मिलाएं और इस तरह से इसकी कटिंग कर लें। ये हमारी पैंट प्लाजो के दोनों हिस्सों की कटिंग हो गई है। अब हम इसमें इनर की कटिंग करेंगे। इनर की कटिंग करने से पहले मैं इसकी पट्टी निकाल लेती हूँ। पट्टी जो हमने ये फ्रंट हिस्से के कपड़े को अलग किया था उसमें से हम पट्टी निकालेंगे। इस कपड़े से हम पट्टी निकालेंगे। ये 24 इंच हम कपड़ा लेंगे, इसको निकाल के हम कपड़े को बराबर कर लेंगे। इसमें से हम एक पॉकेट निकालेंगे और एक हम पट्टी निकालेंगे। 20 इंच की हमें पट्टी लगानी है और एक इसमें हमारी पॉकेट हो जाएगी। पॉकेट निकाल, पॉकेट की जितनी हमें चौड़ाई रखनी है वो मैं आपको बता दूं। पॉकेट की चौड़ाई रखेंगे हम 7 इंच और इस कपड़े को करेंगे हम पट्टी में यूज। पट्टी हमारी 1.5 इंच की तैयार होनी है, उसे हम डबल लगाएंगे। तो ये हमने पट्टी के लिए कपड़ा लिया है 6 इंच। तो इस तरह से हमारी ये पट्टी और पॉकेट दोनों निकल आई हैं। अब करेंगे हम इनर की कटिंग। ये है हमारे पास इनर के लिए कपड़ा। ये हमारा 2.5 मीटर इनर है। इसी तरह से हम इनर को रख लेंगे जिस तरह से हमने कपड़े को रखा था। कानी को हमने अपनी तरफ रखना है और जो हमारा ये बंद हिस्सा है इसको हम बाहर की तरफ रखेंगे।
पहले निकालेंगे हम फ्रंट हिस्से का इनर। अच्छे से हमें बिछा लेना है बिल्कुल कपड़े को। जो हमने ये पहले काट रखा है पैंट को, इसको ढीला रखते हुए बिल्कुल भी हमें इसमें खिंचाव नहीं बनाना है। इस तरह से हमें रख लेना है। काट के रख के सेम इसकी कटिंग हमें कर लेनी है। जिस तरह से हमने पैंट की कटिंग की है उसी तरह से हम इनर की कटिंग करेंगे। थोड़ा सा ढीला लेते हुए हाफ हाफ इंच का। ये कर ली है हमने फ्रंट हिस्से की इनर की कटिंग। इसको हम अलग रख लेते हैं। अब करेंगे हम बैक वाले हिस्से की इनर की कटिंग। जिस तरह से हमने फ्रंट हिस्से की इनर रखी थी उसी तरह हम बैक हिस्से की इनर रख लेते हैं। कानी को हम अंदर की तरफ रखते हैं और बंद हिस्से को हम बाहर की तरफ रखते हैं। अब बैक हिस्से को इनर के ऊपर रखेंगे। इस तरह से हम रख लेंगे। दोनों कपड़ों को हमें ढीला छोड़ के ही रखना है, किसी भी कपड़े में हमें खिंचाव नहीं बनाना है।
अब जिस तरह से हमने कपड़े को रखा, इनर को के ऊपर बैक हिस्से को रखा है, उसी तरह से हम इसकी कटिंग कर देंगे। इस तरह से ये होगी हमारे बैक हिस्से की इनर और इनर की कटिंग, और ये होगी हमारे फ्रंट हिस्से की। अगर आपको इसकी स्टिचिंग देखनी है तो जुड़े रहे मेरी चैनल के साथ, मैं अभी लाइव इसकी स्टिचिंग बताऊंगी आपको। आपको मेरी ये कटिंग की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।